Good morning friends and welcome to Learning Media. और आज के इस वीडियो में हम BSOS 184 जो है हमारा technique of ethnographic film making के यूनिट 4 को कवर करेंगे। और दोस्तों काफ़ी कमेंट्स मेरे को आ रहे हैं जिसमें बोल रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह प्रोवाइड करने के लिए। तो दोस्तों मैं एक बात आपको बता दूं कि ये जो IGNOU की किताब है, जो टेक्स्ट बुक IGNOU इशू कर रही है ना, ये अपने आप में सफिशिएंट है दोस्तों। इसके पीछे जो under your check your progress वाला जो सेक्शन है, अगर आप उसे अच्छी तरह से कवर करेंगे ना तो आप पूरे बुक को इजीली कवर कर रहे हो और ये एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए उतना ही इम्पोर्टेंट होता है। अगर आपको अपना प्रोग्रेस उसके बाद चेक करना है तो आप अपने असाइनमेंट के क्वेश्चंस एक बार कर दीजिए, जिससे आपको एक कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। फिर भी 17 को एग्ज़ाम है और मैं फिर भी कोशिश करूंगा कि एक छोटा सा ब्रीफ एक वीडियो बनाऊं जिसमें आपको ये आसानी हो जाए समझने के लिए कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें कवर करनी है एग्जाम से पहले। ठीक है दोस्तों, तो ये जो यूनिट 4 है अपने आप में इतना इम्पोर्टेंट है नहीं, केवल जो तीन इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है मैं उन्हें कवर करूंगा और वही एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए आपके इम्पोर्टेंट होगा दोस्तों। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे आप लाइक कीजिए, चैनल पसंद आ रहा है तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए। और
तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है एडिटिंग। तो एडिटिंग दोस्तों होता क्या है? तो एडिटिंग को हम एक ऐसा टेक्निक मान सकते हैं, एक ऐसा प्रोसेस मान सकते हैं जिससे हम मीनिंगफुल स्टोरीज तैयार करते हैं। तो ये तो हो गया डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, पर अगर मैं इसे सिंपल वर्ड्स में आपको समझाऊं तो दोस्तों एडिटिंग में क्या होता है कि जितने भी रॉ फुटेजेस हमने वीडियो के दौरान लिए हैं उन सबको एक साथ कंबाइन करके एक फाइनल फिल्म प्रोजेक्ट जो हम बनाते हैं उसको हम बोलते हैं एडिटिंग। तो एडिटिंग में बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, अभी कौन-कौन से प्रोसेस हम इस वाले वीडियोस में अभी देखेंगे आगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होता है कि एक शॉट को सिलेक्ट करना होता है इसमें। ठीक है, शॉट यानी वो रॉ फुटेज जो आपको इस फिल्म में डालने हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, इन्हें इनके ऑर्डर के हिसाब से हम इन्हें डिस्प्ले कर देते हैं और अरेंज कर देते हैं इन्हें। ठीक है, जैसे आपने मान लीजिए 5 शॉट्स लिए हैं छोटे-छोटे, तो उन शॉट्स को आप अकॉर्डिंगली उसमें ऐड करेंगे कि कौन सा शॉट आपको पहले चाहिए, कौन सा शॉट आपको बाद में चाहिए। ठीक है, उसके बाद आप उसके लेंथ सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा शॉट कितने मिनट के लिए होने वाला है, कितने सेकंड्स के लिए होने वाला है। ये सारे शॉट्स जब आप इकट्ठा ले लोगे उसके बाद फिर हम इसे एक फाइनल फिल्म में इंक्लूड करते हैं दोस्तों। तो 1915 की बात है जब ये नया टर्म एडिटर आया था। तो एडिटर क्या है, एक ऐसा पर्सन हुआ करता था उस टाइम पे जो बहुत सारे इमेजेस को एक साथ रख के एक मीनिंगफुल स्टोरी निकाल के देता था। ठीक है, तो फ्रांस को, फ्रांस में इसे अलग नाम से पुकारा जाता था, स्पेन में इसे... चलो आगे देखते हैं दोस्तों। तो, जैसे इसमें एक छोटा सा एग्जाम्पल आप लोगों को दिया हुआ है कि कौन कौन से प्रोसेसेस इसमें जो हैं इन्वॉल्व हैं। तो सबसे पहले है synchronization of the shot visual and sound. इसका मतलब जो शॉट है आपका और जो उसमें साउंड है उन दोनों के बीच में एक सिंक होना चाहिए। कभी कभार आप लोगों ने देखा होगा ऐसे ऐसे फिल्म्स हैं जिसमें जो लिपसिंग पहले हो जाती है, आवाज़ बाद में आती है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है synchronization of shot visuals and sound. उसके बाद दूसरा है हमारा a log is organized which put together details of the shot summarizing and classifying each shots. तो एक हमें लॉग मेंटेन करनी होती है जिसमें हम पूरे डिटेल्स डालते हैं उस शॉट्स के और उन्हें समराइज करके रखते हैं और उसके जो शॉट्स हैं किस टाइप के हैं उसे क्लासीफाई करना पड़ता है, ठीक है। तीसरा है हमारा evaluation of all the shot material, that is many shots get rejected at this stage. इसमें क्या होता है, कोई कोई शॉट ऐसे होते हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उनको इवेल्युएट करके उन्हें हटाना और जो यूजफुल शॉट्स हैं केवल उन्हीं को रखना, ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेज का पार्ट है। Selected shots are then put together. इसमें जो फोर्थ स्टेप है वो है जितने भी शॉट्स हमने मीनिंगफुल लिए हैं, जो इंपॉर्टेंट हैं, उनको हम क्या करते हैं एक, एक साथ रखते हैं और फिर हम ये डिसाइड करते हैं कि कितना कौन सा शॉट कितने समय के लिए होने वाला है, या तो सेकंड्स में होगा या मिनट में होगा। अगर कोई एक्स्ट्रा पार्ट है तो हम उसे ट्रिम कर देते हैं या तो उसे डिलीट कर देते हैं, समझ रहे हो दोस्तों। उसके बाद हमारा सिक्स्थ है if required extra music and visuals are added to enhance the story narratives. ये भी आपने देखा होगा कि कोई भी हॉरर जैसे मूवी आपको बनानी है तो उसमें हम क्या करते हैं कि कुछ ऐसे इफेक्ट्स और कुछ ऐसे साउंड उसमें डालते हैं जिससे वो और भी इंटरेस्टिंग लगता है, थोड़ा सा आवाज़ थोड़ा डरावना होता है कि नहीं, तो इससे क्या एक फाइनल एक स्टोरी को एनहेंसमेंट मिलती है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद फाइनल सिलेक्शन होता है। फाइनल सिलेक्शन में हम पूरे जितने भी हमने शॉट्स अरेंज किए हैं उन्हें हम फाइनली कंफर्म करते हैं और फिर इसको हम क्या करते हैं, इसे एक सिंगल वीडियो में कंबाइन करते हैं। कंबाइन करने के बाद यह हमारा प्रोडक्शन टीम को दे दिया जाता है, प्रोडक्शन टीम इसे आगे रिलीज करती है दोस्तों, ठीक है। अभी इसमें एक जो ये बॉक्स है इसमें इन्होंने बताया गया है कि एक सोवियत सिनेमा 1920 में कैसे उसकी री एडिटिंग हुई थी, इसे आप चाहे तो पढ़ सकते हो, पर ये एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए इतना इंपॉर्टेंट है नहीं दोस्तों, ठीक है। तो इस पूरे चैप्टर में मैंने देखा है कि तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला है एडिटिंग, जो मैं कवर कर चुका हूं दोस्तों। उसके बाद चलते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ मीनिंग में। तो इसमें दोस्तों इंपॉर्टेंट तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले किसी भी फिल्म को हम तीन पर्सपेक्टिव से देखते हैं। सबसे पहला होता है जिसमें से स्ट्रेट वर्ड फॉरवर्ड टेलिंग होती है, जिसमें क्या होता है कि एक सिंपल सी आपको कहानी मिलती है, आप उसे देखते हो और उसे एंजॉय करते हो, इसमें आपका कोई खुद का इंटरप्रिटेशन इन्वॉल्व नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद पार्ट बी है हमारा consistency of stories there but its treatment can bring out certain meaning. इसमें क्या होता है, ये दूसरे टाइप की स्टोरीज होती हैं जिसमें कंसिस्टेंसी तो होती है, एक रेगुलरिटी तो होती है, एक कंटिन्यूएंसी होती है उसमें, पर क्या है कि अगर उसमें थोड़े से चेंजेस हम कर दें तो वो दूसरे कुछ मीनिंग्स के साथ आ सकती है, समझ रहे हो।
उसके बाद टाइप सी वाली मूवीज़ क्या है जो हमारे पास सी पार्ट में है, वो है domination of style but coherence and the realism in the post modern narrative leave a lot of interpretation to the viewers. इसका मतलब कि कोई कोई ऐसे स्टाइल्स हैं जो, जो हम उस मूवी में इंक्लूड करेंगे तो फिर वो एकदम अलग ही मीनिंग लेके आता है, जिसमें आप मल्टीपल मीनिंग्स निकाल सकते हो, उसमें आपकी इंटरप्रिटेशन इन्वॉल्व होती है कि ये ऐसे होने से बढ़िया था, इसमें ये होना चाहिए था, उसमें वो होना चाहिए था। इस टाइप के हम लोग लेके आते हैं ना व्यू पॉइंट कोई भी एक मूवी देखने के बाद। तो ये तीन टाइप के मूवीज़ हैं जिनके थ्रू हम फिल्म को।
तो दोस्तों हमारे टेक्स्ट बुक में एक मेल गेज थ्योरी दी हुई है जो मौलवी साहब द्वारा, लॉरे मौलवी 1975 द्वारा दिया गया है। तो इनका ये मानना है कि जितने भी मीडियाज़ हैं, जितने भी फिल्म्स हैं, फाइनल फिल्म प्रोजेक्ट्स हैं जो, उसमें एक विमेन को एज अ पैसिव ऑब्जेक्ट माना गया है और जो कुछ भी है वो एक मेल पर्सपेक्टिव से देखा जाता है। मीन्स उनका ये मानना है कि वुमेन की जो रिप्रेजेंटेशन है किसी भी सिनेमा में, उसमें एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी उन्हें ऐसा लगता है, ठीक है। तो इस थ्योरी को हम तीन तरीके से देख सकते हैं कि एक मेन अपन, एक मेन वुमेन को कैसे देखता है, वुमेन अपने आप को कैसे देखती हैं और वुमेन दूसरे वुमेन को कैसे देखती हैं। तो इन तीन वेज में हम इन्हें देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसमें एक सिंपल डेफिनेशन दिया हुआ है, तो the male gaze implies that the female viewer must experience the narrative secondarily by identification with the male. It is the duty of the man to act while the woman just appears oblique exist. The male dominated and the dominated female are, uh, depicted by the representation the female as a passive object for the male gaze. वही चीज एक्सप्लेन किया हुआ है इसमें। तो उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा कि मेल गेज थ्योरी एक्चुअल में है किस बारे में, है कि नहीं। इस पैरा को एक बार पढ़ लेना, आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। उसके बाद एक सिंपल कंसेप्ट है, अ, कल्चर इंडस्ट्री, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हॉकीमर एंड एडोनो साहब के द्वारा इस थ्योरी को दिया गया था। इसमें क्या है कि एक कल्चरल इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री को बताया जा रहा है जिसमें कि कोई भी मीडिया होता है, कोई भी फिल्म होता है, कोई वीडियो होता है, उसमें हम लोग देखते हैं कि जो कल्चर हमें शो किया जाता है हम उस चीज़ को कॉपी करना चाहते हैं। इसका एक मैं एक छोटा सा आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप कोई भी मूवी देखो और कोई भी सीरियल देख सकते हो आप, तो उसमें आप देखते हो कि वहाँ पे जो एक्टर और जो एक्ट्रेस होते हैं जो उस सीरियल में एक्टिंग कर रहे हैं, रोल कर रहे हैं, वो लोग एक हाई कल्चर्ड सोसाइटी में जी रहे हैं, है कि नहीं। और उनके लिविंग का जो स्टैंडर्ड है वो भी बहुत बढ़िया रहता है नॉर्मल से, है कि नहीं। जबकि ऐसा एक इंसान नहीं कर सकता, अपने लाइफ में अफोर्ड नहीं कर सकता।
आप किसी भी क्रिकेटर को देख लोगे, कोई एक फिल्म स्टार को देख लोगे, वो अगर बोल देंगे कि विमल पान मसाला खाओ जुबान केसरी, तो फिर बंदे क्या उसे खाने लग जाएंगे, है कि नहीं। तो क्या ये एक कल्चर एक ऐसा वो लोग डेवलप करते हैं जिससे हम लोग उस चीज़ को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है दोस्तों। और इसी तो चलिए दोस्तों इसे एक बार पढ़ते हैं। Horkheimer and Adorno, fresh from the political and economical totalitarianism of the Nazi Germany, discovered a new form of the tyranny in the United States in the form of the Hollywood and the culture industry. The cultural industry produces a standardized homogeneous mass culture in which the market, like a lava flow, consumes everything of value in its path. तो citizens are turned into consumers. तो यही चीज वो भी बता रहा है, ठीक है। ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स थे जो इंपॉर्टेंट हैं। आप एक बार इसके जो चेक योर प्रोग्रेस वाला सेक्शन है इन सबको आप करके देखेंगे, फिर आपको कोई डाउट आता है तो आप इसमें हमसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, कुछ ऐसे भी हैं जो हार्श है बहुत ज़्यादा और बच्चे ऐसा समझ रहे हैं कि वो इनका हक बनता है कि वीडियोज़ लेना। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा टाइम लग जाता है कभी कभार वीडियो को अपलोड करने में। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि इसे 17 से पहले कंप्लीट करने की, और उम्मीद है आज ही मैं दूसरा वीडियो भी इसे लेके आऊँगा आज ही। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त।